में कैबिनेट का विस्तार हो चुका है। 3 नए मंत्री बनाने वाले थे, मगर 2 मंत्रियों का आप कह सकते हैं कि घोषणा हो गई है, शपथ हो गया है, मगर पोर्टफोलियो अभी तय नहीं हुआ है। हमारे साथ कुछ राजेश जी मौजूद हैं। सर, किस तरीके से देखते हैं? पहले तो ढेर सारी शुभकामनाएं कि एक साल लगा, मगर जिस तरीके से काम किया ब्लॉक लेवल पे, बूथ लेवल पर, उसका फल मिला, कैबिनेट में आपको जगह मिली।
धन्यवाद।
सीधा सवाल, पोर्टफोलियो क्या मांग रहे हैं या जो मिलेगा उससे सहमत होंगे या कोई इच्छा जता रहे हैं कि यह इस क्षेत्र में काम करना है?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी को देखना है कि हमारी कहाँ पे सेवाएं लेनी है, हमें क्या दायित्व देना है, तो जो भी दायित्व दिया जाएगा उसको निभाएंगे, है ना।
जी। एक सवाल सर ये कि बिलासपुर से आते हैं आप और क्या कुछ करना चाहेंगे बिलासपुर की जनता जनार्दन के लिए? कुछ रोड मैप तय किया है आपने कि मुझे मौका मिलेगा तो बिलासपुर के लिए मुझे ये करना है? भाजपा के लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग सीट मानी जाती है और जब से एम्स बना उसके बाद से तो और भाजपा वहाँ पे मजबूत होते हुए नजर आ रही है।
अब इसमें दो तीन बातें हैं। एक तो बिलासपुर का अपना महत्व है, ये यूनियन टेरिटरी भी रही है, स्पेशल कैटेगरी स्टेट रही है, और वहाँ से इसमें क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी उसी जिला से हैं, तो कांग्रेस पार्टी ने मुझ पर ये जिम्मेदारी दी है। निश्चित तौर पे पार्टी को मजबूत करते हुए आगे बढ़ेंगे। और बिलासपुर की जहाँ तक विकास कार्यों की बात है, पूरे बिलासपुर को हम चाहेंगे कि हर क्षेत्र के अंदर विकास की रोशनी पहुंचे। वैसे तो पूरे Himachal Pradesh में हमारी सरकार की यही कोशिश है कि कोने कोने तक जो है विकास की किरण जो है पहुंचे, लेकिन बिलासपुर भी उसमें अछूता नहीं रहेगा। निश्चित तौर पे बिलासपुर आगे बढ़ेगा। और एम्स की जहां तक बात है, ये कांग्रेस पार्टी का फैसला था जब कांग्रेस पार्टी की दिल्ली में सरकार थी कि हर प्रदेश के अंदर एक प्रीमियर इंस्टीट्यूशन खोला जाएगा, और इसकी शुरुआत कांग्रेस सरकार के समय में हुई है। हमने आईआईटी खोला, सेंट्रल यूनिवर्सिटी खोला, ट्रिपल आईटीआई खोली और आईएम और एम्स का जो है रास्ता प्रशस्त किया। एम्स में एकदम से इसलिए नहीं खोला जा सकता था क्योंकि फैकल्टी की कमी है, और भारतीय जनता पार्टी ने चुनावों के मद्देनज़र जो है इकट्ठी घोषणाएं कर दी, लेकिन आज भी एम्स बिलासपुर जो है वो सुचारू रूप से नहीं चला है। आज भी सिर्फ 120 बेडेड जो है उसमें हॉस्पिटल में हैं, और मरीज जो हैं वो बिलासपुर से स्टेट में जो हमारा प्रीमियर मेडिकल कॉलेज है, इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज, वहाँ पेशेंट जो है रेफ़र किए जाते हैं, और कई बार तो एम्स से जो है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में रेफ़र किए जाते हैं मरीज। तो उससे अंदाज़ा लगता है कि इन्होंने सिर्फ चुनावों के मद्देनज़र जो है जल्दबाजी में उसका उद्घाटन किया। ये राजनीति करने की कोशिश थी, लेकिन लोगों ने उसको नकार दिया।
दिल्ली से कैमरामैन अपू पाठक के साथ रवि मिश्रा, News18.